हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज हम फिर लग गए हैं सफाई में दोस्तों। आज हम अपनी सीढ़ियों की सफाई कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी थी तो आज हमने सोचा आज साफ़ कर लेते हैं और कल सुबह इस पर पानी डाल के हम धुलाई कर देंगे, जिससे ये सारी जो धूल गर्दा आपको दिखाई दे रही है सारी निकल जाएगी और साफ़ हो जाएगा। ऊपर का पूरा काम हमारा फाइनल हो जाएगा। कल हमको पूरा जो हमारी छत है उसकी भी धुलाई करनी है, क्योंकि बहुत ज़्यादा धूल है। आप लोग देख सकते होंगे कितनी धूल उड़ रही है। बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है इस धूल की वजह से, क्योंकि अब काम अभी नहीं शुरू होगा, होली के बाद ही होगा, तो इसीलिए बहुत ज़्यादा धूल थी। हमने सोचा झाड़ू लगा देते हैं और उसके बाद पानी से धुलाई कर देंगे तो ये जितनी भी धूल होगी सारी बह जाएगी। आज हमने बहुत सारे काम किए हैं। आज हमको अभी बच्चों के स्कूल भी जाना है, पेरेंट्स टीचर मीटिंग है, तो ये हम सुबह सुबह ही काम कर ले रहे हैं। उसके बाद हम नहाना धोना करेंगे। नहाना धोने के बाद हमको जाना है बच्चों के स्कूल। आज थोड़े पौधे भी थे ऊपर के जो हमें सही करने थे, तो आज ऊपर के पौधे भी सही किए गए हैं। बहुत ज़्यादा सीढ़ियों के नीचे भी कूड़ा पड़ा हुआ था, तो हमने सीढ़ी के नीचे की भी सफाई की है। आज बहुत सारी सफाई हमने की है। आप लोग देखिए कितना ज़्यादा ये सीमेंट का मसाला गिरा हुआ था और पूरी तरह से स्लैब पे चिपक गया है। जो हमारी फर्श थी पूरी तरह से चिपक गया है, जो कि छूट भी नहीं रहा है आसानी से। ये हम लोहे के पत्ती से साफ़ कर रहे हैं इसको, तभी ये साफ़ हो पा रहा है। और एक दिन में तो ये साफ़ भी नहीं होगा। अभी इसको पहले हमने रगड़ा है और उसके बाद पानी डालकर जब इसको झाड़ू से रगड़ रगड़ के साफ़ करेंगे तभी ये साफ़ होगा। बहुत सारे ईंटें भी थे जो कि सीमेंट से चिपके हुए हैं, जो छूट भी नहीं पा रहे हैं। बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है इसको छुड़ाने में, बहुत ज़्यादा मेहनत भी करनी पड़ रही है दोस्तों, बहुत ताकत लग रही है इस काम में, क्योंकि जो सीमेंट थी वो सारी फर्श पे लग गई है और पूरी तरह से चिपक गई है। आठ दस दिन हो गया है, आठ दस दिन में ये सीमेंट सारी सेट हो चुकी है और इसको निकालना बड़ा मुश्किल पड़ रहा है। आप लोग देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा कचरा है जो कि सीढ़ियों के नीचे भरा हुआ है और अगर इसको साफ नहीं करेंगे तो फिर ये और भी ज़्यादा गहरा हो जाएगा और भी ज़्यादा मजबूती से चिपक जाएगा। आज हमने इसको पूरा साफ किया है, पूरे छत की सफाई किए हैं, गमले की भी सारी सफाई किए हैं। आज हमारे हस्बैंड ने भी सारे गमले सेट किए हैं, कटिंग भी की करने वाले थे पौधे तो कटिंग भी की है। बहुत ज़्यादा आज हम लोगों ने काम किया है फ्रेंड्स। त्यौहार की वजह से थोड़ा जल्दी जल्दी करना पड़ रहा है, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं थी, आराम से होता, लेबर आते वही करते, लेकिन अब समय नहीं है। लेबर का अगर हम वेट करेंगे तो बहुत ज़्यादा समय हो जाएगा और त्यौहार सर पे है, इसलिए ये सारे काम हमको ही करने पड़े हैं। आजकल बच्चे भी हेल्प करवाते हैं, जो भी काम होते हैं बच्चे भी थोड़ा थोड़ी मदद करवा देते हैं, तो हमको अच्छा लगता है कि बच्चे भी समझ रहे हैं कि बहुत ज़्यादा काम है और त्यौहार भी आ गया है और बिटिया से हमारी बातचीत हो रही है, थोड़ा हम लोग बातचीत कर रहे हैं, छत पे बैठे हुए हैं, अच्छा लग रहा है, थोड़ी सफाई हो गई है तो सीढ़ियों पे भी अच्छा लग रहा है। और यहाँ पर अब हम लोग बैठ के बातचीत भी कर सकते हैं। इससे पहले तो इतना ज़्यादा गंदा था कि सीढ़ियों पर बिल्कुल बैठने वाला ही नहीं था, इतना ज़्यादा कंकड़ पत्थर थे यहाँ पर तो बैठते नहीं बनता था। और ये देखिए हमारी ननद हैं जो कि जा रही हैं होली की शॉपिंग करने अपने फ्रेंड के साथ, इनको सूट लेना है तो ये जा रही हैं मार्केट। सभी लोगों की तैयारियां चल रही हैं, कोई शॉपिंग कर रहा है तो कोई सफाई कर रहा है तो कोई पापड़ बना रहा है, सब लोग अपने अपने काम में लगे हुए हैं। तो ये बच्चे जा रहे हैं शॉपिंग करने होली के लिए, सूट वगैरह जो भी खरीदना होगा इनको वो खरीदेंगे। ऊपर के साफ सफाई करते करते हमको साढ़े दस बज गया है दोस्तों। और बिटिया बहुत ज़्यादा नाराज़ हो रही है। बिटिया का कहना है कि पेरेंट्स टीचर मीटिंग में जाना ज़रूरी है क्योंकि फाइनल रिपोर्ट भी मिलने वाले हैं, आज फाइनल रिपोर्ट कार्ड मिल जाएंगे। तो बिटिया का मन है कि जल्दी से स्कूल जाएं और हमारा रिपोर्ट कार्ड लेके आएंगे। तो हम सभी लोग जाएंगे, अभी पहले थोड़े थोड़े से काम निपटाएंगे और उसके बाद हमको नहाना धोना भी करना है। नहाने के बाद हमको अभी जाना है इनके स्कूल और इनके रिपोर्ट कार्ड लाने हैं, देखेंगे कि क्या पोजीशन है बच्चों की। बिटिया की तबीयत भी ठीक नहीं थी और पढ़ाई कैसी हुई है, क्या रिपोर्ट कार्ड आएगा, यही सब दिमाग पे चल रहा है। बिटिया बहुत ज़्यादा परेशान है। बिटिया का कहना है कि हमने बहुत ज़्यादा पढ़ाई भी नहीं की है, कैसे नंबर आएंगे, बहुत ज़्यादा टेंशन में है ये। और ये देखिए हमारे सारे गमले बहुत बुरी हालत में हैं, हमने आज थोड़े बहुत सही किए हैं। इनके पापा भी आज लगे हुए हैं, बहुत ज़्यादा इन्होंने भी मेहनत की है। पौधों की कटिंग वगैरह भी इन्होंने की है और कुछ गमले भी सेट किए हैं। गमले बहुत ज़्यादा टूट गए हैं, जो पुराने गमले रखे थे वही गमले आज लगाए जा रहे हैं। पुराने जो टूटे गमले थे उनको हटा दिया गया है और नए-नए गमलों में ये पौधे लगाए गए हैं। पूरी तरह से पौधे बेकार हो रहे थे, आज इनको अच्छे से सेट कर दिया गया है और इनको पानी भी दे दिया गया है। अब ये पौधे फिर से चलने शुरू हो जाएंगे दोस्तों, क्योंकि सारे गमलों की कटिंग कर दी गई है, पौधों की सारे कटिंग हो गई है। गुलाब भी बहुत बुरी कंडीशन में थे तो गुलाब की भी कटिंग हो गई है। गुड़हल का पौधा हमारा बहुत अच्छा चल रहा था दोस्तों, इतना फूल आता था गुड़हल में कि हम आपको बता नहीं सकते। हमने आपको पहले वीडियो में दिखाया था कि हमारे गुड़हल में कितने ढेर सारे फूल आते थे। इस समय हमारे गुड़हल की बहुत बुरी दशा है, पूरी तरह से सूख चुका है पौधा हमारा। आज हमने गुड़हल की भी पूरी कटिंग कर दी है, छोटी सी डंडी ही सिर्फ रखी है और उसी पे पानी हमने डाल दिया है और उसको गमले में सेट कर दिया है। कुछ दिनों के बाद अब इसमें पत्तियां आएंगी फिर से और फिर से इसमें फूल खिलने शुरू हो जाएंगे। खाने में हमने आज मसूर की दाल बनाई है दोस्तों, स्कूल जाना है तो इसलिए हमने जल्दी से दाल बना ली है।
दाल वाल बना के हम तैयार हो जाएँगे और जाएँगे स्कूल। उसके बाद में रोटी चावल बनाएँगे हम एक डेढ़ बजे के करीब रोटी और चावल बनाएँगे क्योंकि हमको जाना है स्कूल। ग्यारह बज चुके हैं और वहाँ एक दो घंटे तो लग ही जाएगा स्कूल आने जाने में। तो ये हम रास्ते में हैं, स्कूल जा रहे हैं बच्चों के साथ। बच्चे भी जा रहे हैं साथ में। आयुष्मान का एडमिशन भी करवाना है तो उनको भी लेकर जा रहे हैं दोस्तों। इनका एडमिशन फ़र्स्ट क्लास में होना है तो आज हमको फॉर्म भी लेना है और फॉर्म लेकर हम आएँगे, फिर फॉर्म भर के जमा करेंगे। इनका टेस्ट वगैरह भी होना है तो ये भी जा रहे हैं। बिटिया भी गई हैं, आई हैं दोनों साथ में और हम भी आए हैं, इनके पापा भी हैं, हम सब लोग आ गए हैं। ये मैरी गार्डनर स्कूल है जहाँ पे बच्चे पढ़ते हैं। मैरी गार्नियर कॉन्वेंट स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं और इनके एग्ज़ाम हो चुके थे। आज इनका फाइनल रिपोर्ट कार्ड मिलने वाला है तो हम लोग लेने आए हैं। पेरेंट्स टीचर मीटिंग भी है आज। दोनों काम एक साथ हो रहे हैं दोस्तों। स्कूल हम लोग पहुँच चुके हैं। बिटिया भी जा रही हैं साथ में। बिटिया को अंदर से बहुत ज़्यादा उलझन हो रही है। इनका रिपोर्ट कार्ड कैसा होगा, क्या रिपोर्ट में आया है, ये बस देखना चाहती हैं जल्दी से जल्दी। अब हम सब लोग स्कूल के अंदर आ गए हैं। ये इनका स्कूल है। बहुत सारे बच्चे हैं यहाँ पर दोस्तों, क्योंकि आज पेरेंट्स टीचर मीटिंग है तो बच्चे भी हैं, पेरेंट्स भी हैं, सभी लोग आए हुए हैं। स्कूल आज बंद है, कोई क्लास नहीं खुली है। ऊपर की दो क्लासें हैं जहाँ पर बच्चों की टीचर से हमें मिलना है, हम वहाँ जाएँगे। ये ऑफिस है जहाँ पे फीस वगैरह जमा हो रही है, एडमिशन के फॉर्म भी मिल रहे हैं यहीं से, तो हम लोग यहीं पे एडमिशन के फॉर्म भी ले लेंगे। आयुष्मान का एडमिशन करवाना है तो ये हम पहले बिटिया की क्लास में जाएँगे और इनका रिपोर्ट कार्ड लेकर आएँगे। उसके बाद नीचे आयुष्मान की एडमिशन के लिए बात करेंगे दोस्तों। आयुष्मान अभी एक साल से लगभग कहीं स्कूल नहीं गए हैं, कोविड की वजह से ये पूरी तरह से घर ही पे थे। जो इनको आता था वो भी ये भूल गए हैं। और अब हम आए हैं स्कूल, इनका फॉर्म ले रहे हैं। इनका फॉर्म लेकर हम उसको भरेंगे। मंडे को इनका टेस्ट होगा। इनकी मैम ने बोला है कि एक दिन इनको रिवीजन करवाइए, उसके बाद हम मंडे को टेस्ट लेंगे और उसके बाद ही इनको एडमिशन मिलेगा। दोनों बिटिया भी इसी स्कूल में पढ़ती हैं तो मैंने सोचा कि भैया का भी एडमिशन इसी स्कूल में कराएँगे तो तीनों बच्चे एक साथ ही आएँगे, आसान भी रहेगा, लाना ले जाना भी एक ही जगह से रहेगा, इसलिए हम तीनों बच्चों का एडमिशन एक ही जगह पर करवा रहे हैं दोस्तों।
ये इनका एडमिशन फॉर्म हमको मिल चुका है और अब हम लोग फिर से आ जाएँगे घर। हमारा ब्लॉग आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर भी करना दोस्तों। हमारी वीडियो को पूरा वॉच करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।